हेलो दोस्तों गुड़ मॉर्निंग नमस्ते मेरे बड़े भाई बैनों को चरण इस पर सुछोटों को धेर सारा प्यार मैं सोनी स्वागत करती हूँ आप सभी का अपनी न्यू ब्लॉग में तो दोस्तों कैसे हो आप लोग आसा करती हूँ आप सभी लोग बहुत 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 अच्छे होंगे मज़े में होंगे सुबह के कामों से हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो गई है आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे एक और न्यू ब्लॉग में तो दोस्तों ये सिलाई मसीन है ये हमारे रशोई के पास रखी थी वहाँ पे हमारी भावी सिलाई किया करती थी और रात को सिलाई करती थी तो अब वो चली गए हैं अपने माई के तो इसको उठा करके हम रों पे रख दिये हैं और हम तो सलाई करते नहीं है जब कभी इसलहा हुआ थोड़ा तो यही रों पे कर लेंगे और भावी थी तो वो जादा सलाई करती थी तो यहीं पर रखी थी जहांपर यह ठीलिया कड़ी है इसी के पास में रखी थी तो हम यहां से हटा कर उसको रख दिये हैं और यह सुबहे की जाड़ू लगा रहे हैं हम तो यह ठीलिया पर बहुत सारा समान रखा रहता है तो उसी को हमने हटा दिया है साप कर दिया है और द काम है और यह इसी से सुरुवात हो जाती है मारे दिन की तो जाड़ू लगा देते हैं और जाड़ू लगाने के बाद बाकी का काम करेंगे और सुहानी अभी हमारी सो रही है और सुबह इतनी ठंडी होती है तो ठंडी में बहुत ज्यादा काम हो जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो दोस्तों पूरे घर में जाड़ू लगाने के बाद हमको करनी है सुहानी की मालिस तो इसके मालिस कर देते हैं और यह तो डेली का कांग है मारा इनके मालिस करो और जब गर्मी थी तब तो तो तीन बार मालिस हो जाती थी अब तो बहते चल्डी में दो बार मालिस होती है्योग डो बार कभीए कभी एक ही बार मालिस हो पाती है क्योंकि इतनी सरदी होती है तो बार बार इनके कपडे उतारने में इसको तो ठंडी लगेगी हमें तो कौई दिक्कत नहीं है तो चलिए मालिस कर देती हैं हम और फिर मिलते हैं आप लोगों से और इधर अम्मा हमारी बना रही है खाना तो हमने जाडू लगाई और सुहानी को मालिस की और जो सुबह का काम होता है वो हमने कर दिया और अम्मा खाना बना के तयार कर दिये और इधर भहिया हमारे बनाने जा रहे हैं पनीर तो जब भी हम लोगों को पनीर खाने का मन होता है तो घर पे दोतफाड लिया जाता है और बना लिया जाता है पनीर तो ये साम को पसंद है। इस वज़े से साख बना है, बाकि हम सभी लोग ये पनीर खाएंगे और साख भी खाएंगे, जिसको घो खाना लेंगे. और दूद कफी बच जाता है साम को और जब भावी थी और भावी के बच्चे थे तब कम बच्चता था क्योंकि सभी लोग खा लेते थे साम को और नापा उतना ही दूद जाता है और तीन लोग कम हो गए हैं तो दूद बच जाता है इस वज़े से साम को डाल दिया गया था कि सुबह पनीर बनाएंगे और इदा देखिए सारे मसाली हमने तयार कर लिए हैं प्याज और अधरक लेशन का पेश ठरी मेर्चे जितने भी मसाली हैं सब तयार हैं और भहिया बनाएंगे हम तो बस ऐसे ही मैठे हैं और ये देखे प पनीर को फ्राई करके बनाएंगे और आज यहां पर पहली बार हमारे आप राई करके बन रहा है वांकी तो कच्छा पनीर बनाया जाता है लेकिन भहिया बोल रहे थे कि आज प्राई करके बनाते हैं ये कैसा लगेगा खाने में हमने तो खाया है पर यहां पर ऐसे ही बनता करेंगे तो देखे भाईया बना रहे हैं और यह बहुत अच्छा पनीर बनाते हैं भाई करेंगे तो भाईया बना रहे हैं अच्छा बनाते हैं अच्छा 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 बनाते हैं इसान। कर दो कर दो कर, कर दो कर. कर दो कर दो और इधर देखे दोस्तों पनीर बनकर की तयार है और यह लग रही है भईया के लिए थाली तो चावल पनीर और घी की चुपडी रोटी अगी की चुपडी रोटी हम नहीं खाते हैं तो हम अपने लिए दूसरी थाली लगा रहे हैं अभी और भाईया को यह दे दिया खाना और हम अपने लिए लगाए लिए हैं साग चावल और पनीर रोटी तो साग अम्मा ने बनाया है तो आईए आप लोग भी खा लीजी और मिलते हैं खाना खाने के बाद आप लोगों से बने रहे वीडियो में गत्री बत्री जारी तो दोस्तों खाना खाने के बाद हमने बाल बांद लिए तयार हो गए है हम और मेठी को भी तयार कर दिया कपड़े पहना दिये और सुहानी को गरम कपड़े पहना दिये और ये साम का टाइम है साम के करीब साड़े चार बज़े हुए है तो दादा हमारे खेत से बरसीम लेकर आये है तो वही हम कतरवा रहे है तो हम लगा देते हैं दादा काट लेंगे और जो पयार और बाजरा और कर्भी जो कत्री जाती है तो वो एक दिन काटने वाले आये थे तो वो कत्रवा के रख लिया गया था तो अब डेली नहीं काटा जाता है तो बस बरसी मिला दी जाती है और जन्वरों को ऐसे ही डाल दिया जाता है तो वो खा गाउं में जो बारात होती है तो निकासी घुमते हैं सभी लोग तो वही देखने के लिए हम सभी लोग इखटा हो गई है ये देखे हमारी बड़ी अम्मा और भाबी सैल कलपना और जितने भी महले के सभी लोग है तो सभी लोग बारात देखने के लिए खटा हो गए तो ये महले की बात है तो वो लोग हमारी तरफ नहीं आई पता नहीं के उन्हें आई साइट टाइम जादा हो गया इस वज़े से और जब हमारे लोगों की तरफ बरात होती है तो पूरा गाउं घोमती है तो सभी लोगी खटा हो गये बरात देखने के लिए लेकिन ना तो डांस हु निकली तो उसी को ये बच्चे देखके भाग रहे हैं पीछे पीछे और फिर इधर देखिए साम के पांच साड़े पांच का टाइम है बरात देखने भी इतनी टाइम लगा दिया हम लोगों ने तो ये साम को सभी लोग अपने अपने घरों में जानवरों को सानरी चारा पानी यही कर रहे हैं और दादा हमारे बकरी बांधने जा रहे हैं अंदर क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादा होती है और अम्मा कर देंगी जानवरों को चारा तो बस दोस्तों आज का वीडियो यही तक और यदि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लेज ह पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार बाई